हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका rk dairy farm channel में। आज हम आपको ये जानकारी दे रहे हैं, ये जो भूसा लोड करने वाला ट्रैक्टर होता है इसके बारे में आज आपको बताना चाहेंगे। और हमारे साथ मौजूद हैं भूसे के ट्रैक्टर लोड करने वाले भाई साहब। क्या नाम है साहब आपका?
मुबीन
मुबीन भाई। मुबीन भाई हैं हमारे साथ, जिनका ये भूसा लोड करने वाला ट्रैक्टर है। लोडिंग का ही काम है इनका भूसे का। कहाँ से हैं आप साहब?
ललरिया तहसील बैरसिया।
थोड़ा तेज़ बोलिए, आवाज़ नहीं आ रही आप।
ललरिया ललरिया।
ललरिया से हैं मुबीन भाई। तो मुबीन भाई, ये ट्रैक्टर आपका कितने एचपी का है?
ये पचपन है।
पचपन एचपी। कौन सा है? जॉन डियर है।
जॉन डियर है।
अच्छा ये साहब पचपन एचपी का ट्रैक्टर है। अब इसके थोड़ा बकेट के बारे में थोड़ा सा जानकारी दे दें। ये बकेट क्या कंपनी के साथ आया था या इसको आपने अलग से बनवाया है?
नहीं, ये अगल से बनता है कंपनी में नहीं आता।
अच्छा, अलग से बनवाना पड़ता है।
जी।
तो इसमें तकरीबन कितना खर्चा आता होगा ये बकेट बनवाने में?
इसमें छः लाख रुपए खर्चा आता।
छः लाख पूरा ट्रैक्टर के अलावा पूरा छः लाख रुपए का खर्चा आता है।
हाँ आता के।
और क्या क्या उसमें ख़ास होता है जो दूसरे ट्रैक्टरों में नहीं होता, उनसे अलग हटके इसमें क्या होता है? और
दूसरे ट्रैक्टर में क्या रहता है इसमें अपन अकल से जुगाड़ करते हैं जी, अकल से बनी है सब।
अच्छा,
रेडिएटर पीछे करा हुआ उसका अपन ने
कहाँ है? थोड़ा पास जाके बताएं, रेडिएटर किधर है पीछे?
पीछे करा हुआ उस, उसमें क्या
ये मडगार्ड के ऊपर जो लगा दिख रहा है।
जी।
अच्छा, तो रेडिएटर इसका यहाँ पे ऊपर लगा दिया जाता है, तो भूसा भर जाता है।
रेडिएटर पीछे कराया।
अगर सामने जो नॉर्मल जिस जगह पे रेडिएटर रहता है वहाँ पे अगर रहे तो भूसा भर जाएगा इसमें।
जी, चौक हो जाएगा जी।
अच्छा अच्छा। और इसका अल्टरनेटर कहाँ रहता है? अल्टरनेटर जगह पे ही रहता है,
जगह भी रहता है, सब चीज़ जगह भी रहती है।
खाली रेडिएटर इसको पीछे कर दिया जाता है।
जी।
और ये पीछे एक वैक्यूम पंप जैसा दिख रहा है, इसके बारे में और बताएं साहब, ये क्या है और ये किस काम में आता है?
ये ये साफ करने के लिए हवा आते हैं इसे।
अच्छा, ये कंप्रेशर है, जैसे ट्रैक्टर में कभी पंचर हो जाए, हवा ख़त्म हो जाए तो।
कंप्रेसर है। हाँ जी।
और जैसे
साफ सफाई करना, साफ सफाई कर लो फिर इधर से।
अच्छा अच्छा, जैसे कहीं भूसा भर जाता है काम करने के बाद तो फिर इससे एयर पंप से इसकी सफाई करी जाती है।
जी। सब सफाई करी जाती है।
अच्छा अच्छा, ये देखिए, ये कितनी हाइट तक भूसा चढ़ा सकते हैं अपन इससे?
इससे चढ़ जाएगा आपका बीस फीट हाइट।
बीस फीट हाइट। अच्छा, तो ये जो इसके हाइड्रोलिक वाले शॉकअप दिख रहे हैं, ये और बड़े भी होते हैं या इनका?
नहीं, इससे बहुत आगे आगे बढ़ेंगे, छब्बीस फीट होगी रात।
अच्छा अच्छा, रॉड जो है ये छब्बीस फीट तक खुल जाती है।
जी।
अभी अपन ने करीब इसको काम हो गया था तो इसको बंद करा है तो ये करीब दस फीट के करीब हो गई है, पंद्रह फीट है।
नहीं नहीं, पंद्रह फीट है।
इस रॉड से लेके बकेट तक का जो लेवल है करीब पंद्रह फीट हो चुका है।
एकड़ से ज़्यादा हो रहा है, एकड़ से ज़्यादा
अच्छा, इसको अपन दूसरे कम एचपी वाले ट्रैक्टर पे चलाएंगे तो नहीं काम करेगा ये?
नहीं करेगा।
नहीं करेगा। इसके लिए नया और अच्छा ज़्यादा एचपी वाला ट्रैक्टर होना चाहिए, तभी सही काम कर पाएगा ये।
तो साहब अगर जैसे कोई भाई आपसे ट्रैक्टर चलवाना चाहें, जिनको अपना भूसे का गोदाम में स्टोर करना हो, तो किस हिसाब से आप चार्ज करेंगे, कितने पैसे लेंगे?
दो हज़ार रुपये घंटा है इसका और डीजल चार्ज लगता।
जी, डीजल चार्ज अलग से।
जी बुलवाता ना कोई भी।
अच्छा, डी ओ एक घंटे में करीब कितना डीजल लग जाता है इसमें?
एक घंटे में खाता पाँच लीटर छः लीटर तक।
अच्छा अच्छा, पाँच से छः लीटर डीज़ल, मतलब पाँच छः सौ रुपये का डीज़ल और दो हज़ार रुपये चार्ज, तो कुल मिला के एक मोटा मोटा अपन मान ले तो ढाई हज़ार रुपये घंटा पड़ेगा, है ना? वो एक घंटे में भी काफ़ी ज़्यादा काम हो जाता है, लगभग दस ट्रक भूसा आसानी से एक जगह इकट्ठा हो जाता है।
हाँ अगर मतलब जगह हो।
जी, जगह अच्छी हो, बिल्कुल प्लेन जगह हो और एक जैसी साफ़ सुथरी जगह हो, तो आसानी से एक घंटे के काम में इस ट्रैक्टर की मदद से हम दस ट्रक भूसे को एक जगह ढेर लगा सकते हैं। ठीक है साहब, मुबीन भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपका जानकारी देने के लिए। आखिरी में आपका नंबर और बताते जाएं, जिस किसी भाई को ज़रूरत जिस किसी भाई को ज़रूरत हो तो वो आपसे फ़ोन पे बात कर।
छिहत्तर संतानवे
छिहत्तर संतानवे, एक मिनट रुक जाइए, मैं थोड़ा सा उसको हिंदी में रिपीट कर देता हूँ, आप फिर से बताइए।
बीस
वो इंग्लिश में रिपीट कर देता हूँ, आप बताइए जैसे बता रहे थे।
छिहत्तर
सेवन सिक्स
संतानवे
नाइन सेवन
बीस
टू ज़ीरो
संतानवे
nine seven
डबल ज़ीरो।
double zero. Mubeen भाई, ये क्या आप खाली ललरिया में ही काम करेंगे या ललरिया के आसपास भी कहीं चला देंगे?
नहीं नहीं हर, हर जगह जाता है वो तो शायद।
हर जगह जाते हैं, मतलब ये है कि काम थोड़ा लंबा मिले तो कहीं दूर भी ले जा सकते हैं।
वो कहीं भी जाता है वो तो बाहर चलता जाता है।
हाँ, अच्छा, नहीं जैसे कोई एक दो घंटे के लिए बुलाना चाहे आपको।
नहीं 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 वो डीएल के पैसे देना पड़ती फिर।
हाँ, चलिए ठीक है साहब, शुक्रिया बहुत बहुत।